Hello guys, I know video बहुत दिनों के बाद आ रहा है। आप लोग मुझे कॉल भी करते हो, मैसेज भी करते हो एंड पूछते हो कि भैया वीडियो क्यों नहीं आ रहा है। तो मैं आप लोग को बताना चाहता हूँ, मैं कुछ दिनों से मेंटल एंड फिजिकल प्रेशर से गुजर रहा था, इसलिए जो वीडियो मैं नहीं डाल पाया। बट आगे से ख्याल रहेगा, आगे से वीडियो आएगा, नो प्रॉब्लम, ठीक है। तो आज का जो वीडियो का टॉपिक है हमारा Jelet 2020 exam, final semester exam, intermediate semester examination related all question. जो लोग Diploma में पढ़ रहे हो एंड फाइनल सेमेस्टर में देने वाले हो, Intermediate Semester में हो या JELET देने वाले हो, तो उन लोगों के लिए ये वीडियो बहुत ही फ़ायदेमंद होगा कि इस वीडियो में मैं सारा कुछ मैं डिटेल से बताऊंगा जो भी हो रहा है अभी। आप लोग मुझे बहुत सारे क्वेश्चन कर रहे थे इसके ऊपर, तो मैंने सोचा चलो इसके ऊपर सेपरेट वीडियो बना देता हूँ। एंड ये जो मार्च करके JELET फाइनल Intermediate Semester को मार्च कर लेते हैं, उसके बाद आप लोगों को सारा कुछ बताऊँगा क्या होने वाला है, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। जो, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मुझे आ रहा है, ठीक है, वो है JELET 2020 Admit Card कब निकलेगा, ठीक है। एंड उसके बाद JELET 2020 एग्जाम्स कब होगा, कब होगा या होगा या नहीं होगा, ठीक है। एंड थर्ड जो आ रहा है फाइनल Intermediate Semester Exam होगा या नहीं होगा, ओके। तो इसके ऊपर बहुत सारे बातें करेंगे हम लोग final semester and intermediate semester के ऊपर, क्योंकि देखो JELET 2020 exams polytechnic and diploma के ऊपर बहुत सारे जो वीडियो नहीं है, ठीक है। तो मैंने सोचा चलो इसके ऊपर मैं वीडियो बना देता हूँ, आप लोगों को थोड़ा सा फ़ायदा हो जाएगा, ठीक है। तो चलो देख लेते हैं। फोर्थ फोर्थ जो क्वेश्चन आ रहा है, क्या है फाइनल सेमेस्टर से पहले JELET Exam हो सकता है, ओके। एंड थर्ड जो प्रॉब्ली कौन से मंथ में JELET Exam हो सकता है, प्रॉब्ली कौन से मंथ में JELET Exam हो सकता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कौन से मंथ में JELET Exam हो सकता है। आप लोग पता होगा कि जुलाई में जो सॉरी जून में हमारे एग्ज़ाम हो, हो होना चाहिए था, ठीक है, 28 जून को, तो नहीं हुआ। तो अब क्या एक्सटेंड होगा, कब होगा, वो आप लोगों को बता दूंगा इस वीडियो में, तो वीडियो को लास्ट तक देखना, ठीक है। तो देखो सिक्स जो आ रहा है JELET स्टूडेंट का एकेडमिक ईयर कौन से स्टार्ट, कौन से मंथ से स्टार्ट होगा। एकेडमिक ईयर का मतलब है कि बीटेक जो अभी आप लोग बीटेक में पढ़ना चाहते हो, बीटेक जो, जो बच्चे बीटेक में पढ़ना चाहते हो, बीटेक में जाओगे तो बीटेक का थर्ड Semester Exam कब से स्टार्ट होगा, आई मीन थर्ड सेमेस्टर जो क्लास स्टार्ट होने वाला हो कब से होगा, कौन से मंथ से एकेडमिक ईयर स्टार्ट होगा, ठीक है। एंड देखो लास्ट जो my own suggestion on JELET 2020 important dates, okay, important dates के ऊपर मैं बताऊंगा। पहले मैं आप लोगों को जो फोर्थ नंबर पे देखो, जो फाइनल सेमेस्टर से पहले कि JELET Exam हो सकता है नहीं, इसका आंसर मैं देता हूँ। तो इसका आंसर होगा नहीं, फाइनल सेमेस्टर से पहले JELET Exam नहीं होता है, क्योंकि देखो Semester Exam होने के बाद भी JELET होता है, क्योंकि देखो जो हमारे काउंसलिंग होता है, काउंसलिंग के वक्त हमारी जो रिजल्ट बहुत ही मैंडेटरी है, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। रिजल्ट के बिना आप लोग एडमिशन भी नहीं ले सकते, कोई भी कॉलेज ज्वाइन भी नहीं कर सकते, उस वो प्राइवेट हो या गवर्नमेंट हो, ठीक है। एंड इसके तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या आ जाता है, final semester and intermediate semester, okay.
तो फाइनल सेमेस्टर मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो चलो हम लोग पहले ये जो तीन चार क्वेश्चन हैं, तीन एंड चार, इसके ऊपर तो जान लेते हैं फाइनल एंड Intermediate Semester का क्या होने वाला है। उसके बाद जो एक दो पाँच छः सात का मैं आंसर दूंगा, ठीक है। तो चलो देख लेते हैं। देखो ये जो इंपॉर्टेंट डेट्स जो ऑफिशियल वेबसाइट में था वो अभी कुछ भी नहीं है, एकदम फालतू हो गया है, ठीक है। इसके ऊपर कोई भी डिबेट्स नहीं होगा। तो आप लोग अगर आउट ऑफ वेस्ट बंगाल से बिलोंग करते हो तो आप लोग जानते हो, आप लोग मुझे बहुत सारा क्वेश्चन कर रहे थे उसके ऊपर कि अट्ठाईस जून को जो एग्ज़ाम था वो नहीं हुआ, ठीक है। तो क्या क्या करूँ, होगा या नहीं होगा। तो बता दूँ अट्ठाईस जून को जो एग्ज़ाम होने वाला था वो तो एक्सटेंड कर दिया है, अभी तक डेट पब्लिश नहीं किया है। जब भी पब्लिश करेगा तो मैं वीडियो को तो आप लोगों को बता दूँगा, ठीक है। तो जो है मोस्ट न्यू अपडेट जो अभी चल रहा है मार्केट में, ठीक है, वो क्या है? College close till thirty first July, thirty first July तक सारे कॉलेजेस, यूनिवर्सिटी, स्कूल्स बंद रहेगा, ठीक है। इसके इसके ऊपर जो डिपेंड करके मैं आपका जो सारा क्वेश्चन का आंसर देने वाला हूँ, ठीक है। तो W B S C T E preferred mode of assessment, क्योंकि देखो यू जी सी वालों ने साफ साफ बोल दिया था, जो हमारे गाइडलाइंस के गाइडलाइंस में था तो उसमें बोला था कि सारे स्टेट गवर्नमेंट के अंदर जो भी यूनिवर्सिटी आता है उन लोगों को जो ग्रीवेंस सेल बनाना पड़ेगा एंड सारे पेरेंट्स एंड स्टूडेंट को जो ओपिनियन देना पड़ेगा पड़ेगा, ठीक है। तो इसलिए जो ग्रीवेंस सेल किया था एंड मोड ऑफ असेसमेंट का किया था, तो ये उसके अंदर जो रिजल्ट निकला है आप लोग बता दूँ, offline examination in pen and papers mode seven percent आया है, ठीक है। Assessment on the base of last semester जो सेवेंटी एट परसेंट आया है and assignment by assigning home task, okay, home task के ऊपर आया है फिफ्टीन परसेंट। ये तीनों दिया था मोड ऑफ असेसमेंट में। इसका जो परसेंटेज आप लोग देख रहे हो seven percent, seventy eight percent, fifteen percent. तो आ, मेरे ख्याल से दो नंबर पे जो चॉइस था वही आई थिंक लागू होगा, ठीक है। तो अभी भी जो उसका रिजल्ट अभी तक नहीं आया है, मैं जस्ट अपलोड दिखाने के लिए ये जो लिखा है, ठीक है। तो चलो देख लेते हैं next three, department of higher education advisory regarding UG and PG examination. उसमें Polytechnic का कोई जिक्र नहीं किया है, उसमें सिर्फ बोला गया यूजी एंड पीजी एग्जामिनेशन के लिए जो एडवाइसरी जारी किया है सारे स्टेट एडेड यूनिवर्सिटीज़ को कि आप लोग ये कर सकते हो, ठीक है। उसमें जो जो लिखा है मैं बताऊँगा आप लोग, कोई प्रॉब्लम नहीं एंड आप लोग आई थिंक मालूम चल जाएगा होगा कि क्या क्या निकला है उस, उसके अंदर, ठीक है। तो इसके बारे में बताऊंगा, कोई प्रॉब्लम नहीं। And the result of final sem may be declare within thirty first July. तो सारे जो फाइनल सेम का रिजल्ट होगा वो थर्टी फर्स्ट जुलाई तक जो होना चाहिए, थर्टी फर्स्ट जुलाई तक जो सारे रिजल्ट निकलना जाना चाहिए, ठीक है। तो अब क्या होगा Polytechnic स्टूडेंट्स का, ठीक है, Polytechnic स्टूडेंट्स का क्या होगा, ये इसमें तो सिर्फ यूजी एंड पीजी एग्जामिनेशन लिखा है। देखो Polytechnic जो होता है वो W B S C T E West Bengal state state council of technical education के अंदर आता है, या जो डिपार्टमेंट ऑफ हायर एजुकेशन के अंदर भी आता है, जो state government West Bengal state government चलाता है, ठीक है। अगर वेस्ट बंगाल स्टेट गवर्नमेंट सारे यूनिवर्सिटीज़ को एडवाइसरी जारी करता है तो वो तो खुद के जो स्टेट गवर्नमेंट के अंदर जो भी कॉलेज है उसमें भी जारी करेगा, है कि नहीं, ओके। तो ये जो Polytechnic स्टूडेंट है वो तो स्टेट गवर्नमेंट के अंदर आता है, तो वो जो लोग डिसाइड करेगा वो और W B S C T board को मानना ही पड़ेगा, ठीक है। तो वो आप लोगों को पता, आप लोग डरिए मत, क्योंकि देखो डिपार्टमेंट ऑफ हायर एजुकेशन ने जारी किया है एडवाइजरी फॉर स्टेट गवर्नमेंट, जो भी स्टेट के अंदर, स्टेट यूनिवर्सिटी के अंदर आता है, ठीक है, माने स्टेट के अंदर जो भी यूनिवर्सिटी यूनिवर्सिटी आता है उसके अंदर। बट बट डिसीजन किसने लिया? वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट। तो वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट तो खुद ही आपके कॉलेज में है, आपके जो बोर्ड में है, W B S W E B S C T E, West Bengal State Council of Technical Education, okay. तो वो जो भी डिसीजन लेगा आप लोगों को भी मानना पड़ेगा हर एक कॉलेज को, ठीक है। तो वही बताया है। तो आप लोगों को डरने का कोई बात नहीं, यूजी पीजी अगर बोला है तो आप लोगों को भी वो मानना पड़ेगा, ठीक है, आप लोगों को लिए भी होगा, इसलिए तो मोड ऑफ असेसमेंट लिखा है, है ना। तो चलो फिर देख लेते हैं जो अभी most new update semester exam में आ रहा है। सेमेस्टर एग्जामिनेशन में मोस्ट न्यू अपडेट कौन से कौन से है, ठीक है। तो देखो फाइनल एंड टर्मिनल सेमेस्टर जो यूजी पीजी के लिए जो हमारे हमारे जो जारी किया था, एडवाइसरी जारी किया था, ठीक है, डिपार्टमेंट ऑफ हायर एजुकेशन, देखो वो फाइनल नहीं है अभी तक, वो जस्ट एडवाइसरी है। सारे स्टेट यूनिवर्सिटीज़ को एडवाइसरी जारी किया था, उन लोगों के पास लेटर गया है, उन लोग पढ़ेगा देखेगा, उसके बाद ही डिसीजन लेगा एंड जो खुद के वेबसाइट में पब्लिश करेगा तो ही वो लागू होगा, तब तक नहीं, ठीक है। सारे जो ऑफिशियल वेबसाइट में होगा जो स्टेट सारे यूनिवर्सिटीज़ का, ठीक है, उसमें अगर नोटिस आ जाता है तो वो लागू होगा नोटिस, ठीक है, उससे पहले नहीं। तो फाइनल एंड टर्मिनल सेमेस्टर के लिए क्या बताया था उसमें, तो 80% weightage will be considered on the basis of the previous semester. Previous semester में 80% जो वेटेज होगा, ठीक है, लेगा मैंने प्रीवियस सेमेस्टर के ऊपर। देखो उसका सेमेस्टर्स बोला गया था, प्रीवियस सेमेस्टर्स यानी जो आपके प्रीवियस सेमेस्टर मैंने सारे सेमेस्टर्स को मिला के होगा। बट इसमें थोड़ा सा एक डाउट आ जाता है कि एक इंटरव्यू ने बोला था कि जो मैंने देखा एक न्यूज़ पे, तो उसमें बोला गया था हाईएस्ट जो जिस सेमेस्टर में नंबर होगा वही सेमेस्टर लागू होगा। हाईएस्ट सेमेस्टर, जिस सेमेस्टर में हाईएस्ट नंबर मिला था आपको वही लागू होगा। एंड कुछ कुछ में बोला था कि सारे सेमेस्टर को मिला के एवरेज कर देगा, ठीक है। ये डिपेंड करता है आपके कॉलेज एंड यूनिवर्सिटी के ऊपर एंड आपके बोर्ड के ऊपर, ठीक है, डिपेंड करता है उसके तरीके उसी तरीके से होगा, ठीक है। एंड देखो ट्वेंटी परसेंट वेटेज होगा जो इंटरनल है होम असाइनमेंट, जो आप लोग पहले जो इंटरनल दे देते हो, तो आप Diploma में दो इंटरनल होता है, second and first and second internal होता है। एंड मेरे ख्याल से फर्स्ट इंटरनल आप लोग हो गया होगा, तो फर्स्ट इंटरनल का नंबर एंड आपको होम असाइनमेंट जो भी होगा उसको मिला के आप लोगों को दे दिया दे दिया जाएगा, ठीक है। तो यही होगा। एंड जो middle semester and intermediate semester होगा, जो मिडिल एंड Intermediate Semester उस उन लोगों के लिए क्या होगा, उन लोगों के लिए जस्ट यही बोला है कि all students are be promoted to the next semester, but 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 क्या होगा, बट इसमें बहुत सारे डाउट आ जाता है। एग्जाम का क्या होगा, रिजल्ट का क्या होगा, क्लब्ड क्या मर्ज बोथ सेमेस्टर हो जाएगा, बहुत सारे स्टूडेंट का माइंड में यही सवाल आ रहा है कि अगर प्रमोट कर दिया जाएगा तो उसमें तो रिजल्ट का कुछ जिक्र नहीं किया है, रिज़ल्ट कब निकलेगा, ठीक है, तो एग्ज़ाम होगा कि नहीं होगा। क्योंकि आप लोग देख सकते हो जो department of higher education advice जारी किया था उसमें नहीं लिखा था कि कैसे आप लोगों को जो रिज़ल्ट प्रमोट कर दिया जाएगा, रिज़ल्ट निकलेगा कि फिफ्टी फिफ्टी बेस्ड होगा, एट्टी ट्वेंटी बेस्ड होगा, कोई कुछ भी नहीं लिखा है उसके अंदर। ओके, सिर्फ यही बोला गया था कि whole students shall be promoted the next semester. Okay, but इसमें आ जाता है एग्ज़ाम रिजल्ट एंड बहुत सारे स्टूडेंट्स बोल रहा है कि क्लब करेगा। मैंने एक इंटरव्यू में देखा कि हमारे माननीय शिक्षा मंत्री जी जी ने बोला था कि हमारे जो सारे नेक्स्ट सेमेस्टर में जो प्रमोट कर दिया जाएगा Intermediate Semester को, तो उन लोगों को तो बाद में Semester Exam हो सकता है, ठीक है, तो उन लोगों से बाद में Semester Exam क्लब कर दिया जाएगा एंड होगा मेरे ख्याल से। बट ये जो अगर करता है ना, तो मेरे ख्याल से एक सेमेस्टर में ट्वेंटी प्लस सब्जेक्ट को कवर करना कोई मामूली सी बात नहीं, ठीक है, बहुत सारे प्रॉब्लम हो जाएगा। ओके, तो मैं सोचता हूँ कि ये एकदम फालतू बकवास है। देखो इसके अंदर मेनी क्वेश्चन आ जाता है, बहुत सारे क्वेश्चन आ जाता है इंटरमीडिएट एंड टर्मिनल सेमेस्टर के लिए। ओके, बट बट आप लोगों को ये जो सारा मैंने बताया अभी, तो इसके ऊपर डिपेंड करके आप लोगों को वो सारी बातें बताऊंगा जो अभी आप लोगों को डिस्कस करना है, ठीक है। पहले जो क्वेश्चन है JELET Admit Card कब निकलेगा, तो मैं आप लोगों को बता दूं, अगर फर्स्ट थर्टी फर्स्ट जुलाई तक बंद रहता है एंड अगस्त से अगर कॉलेजेस ओपन होता है एग्जामिनेशन के लिए, ओके, एग्जामिनेशन के लिए ओपन होता है, तो हमारे जो जुलाई, जो thirty first July last week thirty first July के अंदर ही आप लोग को Admit Card मिल जाएगा, ठीक है। क्योंकि देखो JELET Exam से वन वीक पहले ही हमारे Admit Card निकल जाता है, वन वीक बाद ही एग्जामिनेशन होता है। ओके, तो अगर थर्टी फर्स्ट जुलाई तक हमारे सारे कॉलेजेस बंद रहता है एंड अगर अगस्त से ओपन होता है तो मेरे ख्याल से थर्टी फर्स्ट जो लास्ट वीक होगा, जुलाई का लास्ट वीक, उसमें उसके अंदर निकल जाएगा। ओके, अगर अगर अगस्त में भी बंद रहता है तो मैं नहीं बता सकता, अगस्त में अगर I think निकलना जाना चाहिए, ठीक है। तो मैं बताऊंगा, कोई प्रॉब्लम नहीं। देखो तो Admit Card कब निकलेगा, Admit Card निकलेगा अगस्त फर्स्ट वीक या जुलाई last week. Okay, and Jelet 2020 exams कब होगा, होगा या नहीं होगा, तो ऑब्वियसली होगा Jelet 2020 Exam, क्योंकि अगर ये एंट्रेंस एग्ज़ाम नहीं होता है तो आप लोग का एडमिशन भी नहीं मिलेगा, ठीक है। क्योंकि देखो जो फाइनल सेमेस्टर, जो हमारे Semester Exam होता है उसके बेसिस पे एडमिशन नहीं हो सकता है। ओके, तो फिफ्थ जो क्वेश्चन है, प्रोबेबली कौन से मंथ में JELET Exam हो सकता है। ओके, तो मैंने पहले ही बोला कि जो हमारे अगस्त में अगर ऑन हो जाता है, ओपन हो जाता है हमारे सारे कॉलेजेस, तो अगस्त middle week and last week में होना चाहिए। क्योंकि देखो हमारे जो न्यू एकेडमिक सेशन जो first year and lateral entry जो एडमिशन होता है उसका जो स्टार्ट होने वाला है सितंबर या अक्टूबर से, अक्टूबर अभी फिक्स नहीं हुआ है बट बोल रहा है कि अक्टूबर से स्टार्ट होने वाला है, ठीक है। तो अगर सितंबर अक्टूबर से स्टार्ट होने वाला है तो आप लोग को अगस्त और सितंबर में सारा कुछ कंप्लीट करना ही होगा, ठीक है। एग्जामिनेशन कंप्लीट करना होगा, ठीक है, एंड काउंसलिंग कंप्लीट करना होगा एंड एडमिशन भी कंप्लीट करना होगा सितंबर के अंदर ही, ताकि आप लोग अक्टूबर से आपका जो एकेडमिक ईयर स्टार्ट कर सकते हो। ओके, तो अगर सितंबर से स्टार्ट होता है आप लोग को अगस्त में ही कंप्लीट करना, अगस्त से सितंबर में कंप्लीट करना होगा एंड फर्स्ट अक्टूबर से आप लोगों का जो एकेडमिक ईयर स्टार्ट हो जाएगा। ओके, एंड सिक्स जो क्वेश्चन एकेडमिक के कौन से मंथ से स्टार्ट होगा, तो मैंने बोला कि एकेडमिक सेमेस्टर सितंबर या अक्टूबर से स्टार्ट होने वाला है, ठीक है। अगर होता है तो अक्टूबर से ही होगा। And my own suggestion Jelet 2020 important dates, तो जुलाई अगस्त, जुलाई में कोई कुछ नहीं हो रहा है कि अगस्त और सितंबर में ही सारा कुछ कंप्लीट हो जाएगा। Admit card, एग्जामिनेशन, काउंसलिंग सब कुछ कंप्लीट हो जाएगा मेरे ख्याल से। एंड जो हमारे अक्टूबर से आप लोगों का जो एकेडमिक सेशन स्टार्ट हो जाएगा बीटेक में, ठीक है, थर्ड सेमेस्टर में। तो अगर वीडियो का अच्छा लगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना एंड एक लाइक ज़रूर कर देना। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।